क्या आप skin allergy itching की प्रॉब्लम से परेशान हैं? अगर आप skin allergy itching की प्रॉब्लम से परेशान हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो की एंड तक मेरे साथ बने रहिए। मैं डॉक्टर श्वेता संपूर्ण स्वास्थ्य चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। मैंने अपने पिछले वीडियो में ब्लीडिंग पाइल्स के लिए homeopathic medicine बताई थी। वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे skin allergy itching की causes, home remedies और homeopathic medicine के बारे में, उसके डोसेज के बारे में। पूरी जानकारी के लिए वीडियो के एंड तक मेरे साथ बने रहिए। दोस्तों, Itching की प्रॉब्लम, skin allergy की प्रॉब्लम बारिश और गर्मी के सीज़न में बहुत ही ज़्यादा कॉमन होती है। यह किसी भी रीज़न से हो सकता है, किसी भी कारण से हो सकता है। किसी को फूड की allergy होती है, किसी को मेडिसिन की allergy होती है, किसी को कॉस्मेटिक्स की allergy होती है। सर्टन स्किन कंडीशंस में भी स्किन की प्रॉब्लम हो जाती है, स्किन में allergy हो जाती है, Itching होता है, जैसे कि थायराइड में, लीवर डिजीज़ में और एक्जिमा, सोरियासिस में होता है। विटामिन डी डेफिशिएंसी में भी यह बहुत ही ज़्यादा कॉमन होता है। स्ट्रेस लेने से भी Itching की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। दोस्तों, जानते हैं home remedies के बारे में जिसको करने से आप बहुत जल्दी Itching की प्रॉब्लम से, skin allergy की प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। फर्स्ट है, गुनगुने पानी से आपको डेली स्नान करना चाहिए, प्रॉपर हाइजीन मेंटेन करना चाहिए और आपको apply calamine lotion itching part पर, अप्लाई आइस पैक्स करना चाहिए जहां पर आपको Itching हो रहा है। लूज कॉटन गारमेंट्स पहनना चाहिए, स्ट्रेस रिलीज करने के लिए मेडिटेशन करना चाहिए, कॉटन क्लोथ्स पहनना चाहिए। दोस्तों, जानते हैं उन थ्री इनक्रेडिबल homeopathic medicine के बारे में जिसको लेने से आप इस प्रॉब्लम्स को रूट से, जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। फर्स्ट मेडिसिन है Urtica यूरेंस। दोस्तों, Urtica urens itching raised red blotches के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। Itching रेज्ड रेड ब्लॉचेस का मतलब होता है जैसे कि मच्छर के काटने से आपको स्किन में रेड पैच हो जाता है। दोस्तों, ये घमौरी यानी प्रिकली हीट के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। घमौरी के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, प्रिकली हीट के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। दोस्तों, बर्निंग स्टिंगिंग पेन के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। किसी कीड़े के काटने से आपको एकाएक तीखा दर्द होने लगता है, उसके लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है दोस्तों। और चिकन पॉक्स में पूरे शरीर में बॉइल्स हो जाता है और सीवियर Itching होता है, उसके लिए ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों। दोस्तों, सेकेंड मेडिसिन है sulphur. Sulphur itching burning pain के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। पर्सन को बेड का हीट भी सहन नहीं होता, उसका Itching बढ़ जाता है बेड पर लेटने से।
इस, इतना Itching होता है कि स्क्रैच करने के बाद स्किन में जलन होने लगती है। दोस्तों, यह मिल्क की एनर्जी allergy के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। जिन लोगों को मिल्क से allergy होती है, मिल्क की प्रोडक्ट्स लेने से allergy होती है, हेयर डाई अप्लाई करने से allergy होता है, या फिर चॉकलेट से allergy होता है, एनिमल फूड से allergy होता है, एग्स से allergy होता है, उसके लिए यह बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। Itching बारिश के सीज़न में बढ़ जाता है और स्किन ड्राई हो जाती है, उसके लिए भी यह बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों। दोस्तों थर्ड मेडिसिन है बेलाडोना। बेलाडोना स्किन में रेडनेस और सूजन के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों जानते हैं इनके डोसेज के बारे में। Urtica urens, Urtica urens Q mother tincture आपको 20 drops in half cup water 3 times a day लेना है। Sulphur 200 आपको दिन में एक बार लेना है, once in a week. Belladonna 200 आपको three four pills 3 times a day लेना है। अगर आप लिक्विड फॉर्म में ले रहे हैं तो direct on tongue 4 times a day लेना है। दोस्तों यह आपको किसी, किसी भी होम्योपैथिक शॉप पर मिल जाएगा। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको सही समय पर मिलती रहे। आशा करती हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक यह इन्फॉर्मेशन पहुँचे। दोस्तों thank you so much video watch करने के लिए।